Hello friend, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। सिर्फ एक कटोरी चावल और एक चम्मच तेल से बना ये नाश्ता आपको ज़रूर पसंद आएगा। नाश्ता जालीदार बनता है, हल्का फुल्का बनता है और टेस्टी बनता है। और इसे बनाने के लिए आपको कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, सभी सामग्री आपके घर पे ही अवेलेबल रहती है। तो घर में जब कुछ भी ना हो और समझ में ना आए क्या बनाए, तो इस तरीके से इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। ये नाश्ता बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और दूसरी खासियत यह है कि बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान recipe का फ़ायदा उठा पाएँ सबसे पहले। यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी लिया है चावल, तो यहाँ पे हमने कच्चा चावल लिया है। यहाँ पे देखिए मैंने छोटा वाला चावल लिया, आप चाहे तो बासमती वाला भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने रेगुलर राइस लिया है जो हर किचन में आसानी से मिल जाता है। और अब हम क्या करेंगे, चावल को अच्छे से तीन से चार पानी वॉश करेंगे और इसको हम भिगो के छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए टाइम की बचत हो इसलिए मैंने पहले से भिगो के रखा है। ये इतना चावल था, भीगने के बाद इस तरीके से हो गया है। और भिगाते समय आपको ख्याल ये रखना है कि पानी को तीन से चार बार बदलना है ताकि जितना भी चावल का स्टार्च है वो निकल जाए। और पानी आपको इतना ही रखना है कि आप जब फिंगर डालें तो आपका इतना डीप हो, इससे ज़्यादा पानी आपको नहीं रखना है। अगर आप ज़्यादा पानी रखेंगे तो चावल ज़्यादा पानी सोख लेंगे और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा गीला बन जाएगा, फिर आपको बनाने में दिक्कत होगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने जो चावल लिया है, वेट नहीं ये हमारा 150 ग्राम है और नाप में एक बड़ी कटोरी आप कब से भी मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चावल को भिगोने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो इसका पानी है वो निकाल लेंगे और इस तरीके से हमें सारा पानी निकाल देना है। तो फ्रेंड आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप हमारी ये मज़ेदार सी recipe कहाँ से देख रहे हैं और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलना। तो अगर आप ये नाश्ता बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में देना चाहते हैं तो आप इसकी प्रिपरेशन रात में ही करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने इसका सारा पानी रिमूव कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे। तो चलिए ले लेते हैं। और अब इसके अंदर हम अपना चावल डालेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले आधा डाल देंगे क्योंकि हम छोटा वाला जार ले रहे हैं। तो बड़ा वाला जार मत लेना, उसमें आपको चावल को पीसने में दिक्कत होगी। और अब इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे, तो क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें दो ग्रीन चिली डालेंगे जो इस तरीके से तोड़ कर डालेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो कलियाँ लहसुन की, बस दो काफ़ी है क्योंकि मेरी मोटी मोटी, अगर आपकी पतली है तो आप तीन से चार डाल देना। और एक इंच का अदरक लेंगे जिसको अच्छे से वॉश करके छिलका निकाल लिया, अदरक ज़रूर डालना है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। तो यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून डाली हूँ। और अब हम बिना पानी डाले इसको अच्छे से पीसेंगे। तो पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारा जो चावल है वो अच्छे से फूला हुआ है, तो ये आसानी से पिस जाता है। तो चलिए इसको पीस के लेके आते हैं फिर आपको। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए इसको बिल्कुल अच्छे से पीस लिया है, पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, अच्छे से पिस जाता है क्योंकि चावल हमारा फूला हुआ था। अब इसको हम इस तरीके से ट्रांसफ़र कर लेंगे और इस तरीके से हमारा गाढ़ा बैटर बन जाता है। अब यहाँ पे जो बचा हुआ चावल था उसको हम इसके अंदर डाल देंगे। तो चलिए डाल देते हैं।
और अब इसके अंदर हम एक इंपॉर्टेंट चीज़ डालेंगे, वो क्या है, उसको आपको क्यों डालना है वो भी बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से चावल ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, जिसको बॉईल करने के बाद ठंडा कर लिया है। और वेट नहीं मुश्किल से हमारा 10 ग्राम का आलू है। अगर आपका छोटा है तो आप दो ले लेना। आलू को ठंडा करके ही इस्तेमाल करना है, गर्म आलू का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपके पास उबला आलू ना हो तो आप कच्चा आलू भी ले सकते हैं, लेकिन कच्चे आलू से टेस्ट में थोड़ा सा डिफरेंट टेस्ट आएगा। लेकिन उबला हुआ आलू लेंगे तो नाश्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा होने के साथ साथ अंदर से सॉफ्ट बनेगा। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो आप आलू को स्किप कर सकते हैं। आप इसकी जगह पे पनीर भी डाल सकते हैं या फिर सोया बड़ी भी डाल सकते हैं भिगा कर। तो देखिए इस तरीके से आलू को छील लिया है और अब हम इसको कट करके डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से कर लेंगे। कट करके डालने से क्या होगा कि ये बिल्कुल अच्छे से पिस जाएगा। तो पानी नहीं डालना है, आलू डालने से बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएगा। तो नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने जो पहले वाला बैच पीसा था उसमें नमक डाला था। तो चलिए इसको भी कवर करके बिल्कुल अच्छे से पीस लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से इसको पीस लिया है और इस बार मैंने जब आलू डाला था तो इस वजह से ये थिक हो जाता है। तो अब इसको भी हम इसी के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो चलिए फटाफट ट्रांसफ़र कर लेते हैं, बिल्कुल भी बचाएंगे नहीं, कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। अच्छे से आपको जार को साफ़ करना है। ये देखिए, तो यहाँ पे चम्मच का इस्तेमाल मत करना क्योंकि चम्मच से इतने अच्छे से निकल नहीं पाता है। फिंगर से आप निकालेंगे तो अच्छे से निकल जाएगा। और अब इसके अंदर हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, जिससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। यहाँ पे मैंने कम ही डाला है क्योंकि मैंने इसके अंदर हरी डाला है, हरी मिर्च को पीसते समय डाला था। और फिर इसके बाद हम इस पर डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चुटकी हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी। हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है, बस चुटकी भर डालनी है, इससे बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग। हींग ज़रूर डालना है, एक चुटकी हींग डालेंगे जिससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी, टेस्ट आएगी और नाश्ते को डाइजेस्ट करने में आपको मदद मिलेगी। हाफ टी स्पून तक जीरा, हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे मोटी वाली सौंफ। दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला जो मेरा होममेड है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब नाश्ते को और हेल्दी बनाएंगे। तो वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं, तो उनको नाश्ते में छुपा के खिला सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको इस तरीके से मोटा-मोटा कट कर लिया। अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें दो ग्रीन चिली डालेंगे। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर देना। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कैल्शियम से भरपूर शिमला मिर्च, जो एक मीडियम साइज़ के लिया है। तो शिमला मिर्च का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इस नाश्ते में, तो आप इसको मत करना, शिमला मिर्च ज़रूर डालना। अगर आप नहीं खाते तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे नाश्ते को जूसी बनाने के लिए एक मीडियम साइज़ का टमाटर, जो लाल होना चाहिए, ना इसके जूस निकाले ना ही बीज निकाला है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, गाजर, जिसको मैंने इस तरीके से ग्रेट करके लिया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक इंच का अदरक, जिसको इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो गाजर डालने से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है आँखों के लिए। नाश्ता हमारा टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी बनेगा, क्योंकि हमने इतनी सारी चीज़ें डाली हैं। अब इसको हम बढ़िया सा टेस्ट डालने के लिए और लुक डालने के लिए डालेंगे इसके अंदर दो चम्मच हरा धनिया। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप इसकी जगह पे पुदीना इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे लग रहा है थोड़ा सा गाढ़ा है, तो अब इसको हम फ्लफ़ी बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे एक छोटा कप छाछ। अगर आपके पास छाछ ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं या फिर दही भी डाल सकते हैं। दही डालने तो दो चम्मच दही को दो चम्मच पानी में मिला के अच्छे से मिक्स कर देना, तो एक छोटा कप तैयार हो जाएगा। अगर बड़ा कप है तो आपको सिर्फ कितना लेना है, आधा कप। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया है और अब इसको हम दो मिनट का रेस्ट देंगे ताकि सारे फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से समा जाए और नाश्ता हमारा फूला फूला बनेगा। दो मिनट का रेस्ट देंगे तब। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा या फिर इनो भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं बनेगा। तो मुझे तो हेल्दी चाहिए, तो इसीलिए मैं इसको दो मिनट का रेस्ट दूंगी। तो दो मिनट के बाद इसे चेक करेंगे, तब तक इसे साइड में रख देंगे और दूसरा काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वापस से छोटा वाला मिक्सी का जार ले लिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच मूँगफली, जिसको मैंने अच्छे से भून लिया है। बिल्कुल अच्छे से लाल भून के लेना है, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। सिर्फ दो छोटा चम्मच है। अब एक चम्मच हम इसमें लेंगे बड़ा वाला ग्रेटेड नारियल। अगर आपके पास ग्रेटेड नारियल ना हो तो आप इसकी जगह पे सूखा नारियल भी ले सकते हैं जो लच्छे वाला आता है, या फिर आप वो भी नारियल ले सकते हैं जो ताज़ा नारियल आता है। अब इसमें हम दो ग्रीन चिली डालेंगे इस तरीके से तोड़कर। फिर इसके बाद हम इसमें तीन कलियाँ लहसुन की डालेंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो इसको हटा सकते हैं। फिर एक इंच का अदरक लेंगे, जिसको अच्छे से वॉश करके छिलका निकाल लिया, अदरक डाल देंगे। फिर इसके बाद हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे ज़ीरा। और अब इसमें हम एक चम्मच डालेंगे इमली का पल्प। अगर आपके पास इमली का पल्प ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी ला सकते हैं या फिर डाल अमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और इसको अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए पीस के लेके आते हैं। उससे पहले हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक हमने नहीं डाला है तो चलिए नमक डाल देते हैं और अब इसको हम पीस लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है। पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। अब यहाँ पे इसको हम ऐसे ट्रांसफ़र कर लेंगे कटोरी के अंदर। अब आप चाहें तो इसको ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जिसकी वजह से इसका जो लुक है वो भी बढ़िया हो जाएगा, टेस्ट भी बढ़िया हो जाएगा और जो इसकी लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी। ये चटनी आप 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो तड़का लगाने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है पहले वो आपको बता देते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जीरा लिया है, हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून मैंने लिया है सरसों, और एक मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च को इस तरीके से दो खंड में तोड़ लिया, यानी दो भाग में तोड़ लिया, और एक चुटकी हींग डाल दी है। अब तड़के पैन में मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तभी हम इसके अंदर ऐड करेंगे और इसको 10 से 15 सेकंड अच्छे से चटकने देंगे। जब ये चटक जाएगा तब इसके अंदर ऐड करेंगे। और तड़का लगने के बाद इस तरीके से छन्न की आवाज़ जब आती है तो इसी से पता चलता है तड़का बहुत ही अच्छे से लग गया है। तो चीज़ों को जलाया नहीं है, लेकिन अच्छे से कुक कर लिया है। तो देखिए तड़का लगने के बाद कितना बढ़िया लुक हो गया है। और इस चटनी को आप 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। और इस चटनी के साथ आप कोई भी नाश्ता सर्व करेंगे जो उसका टेस्ट है वो दुगना हो जाएगा। तो चलिए चटनी को साइड में रख देते हैं और दूसरा काम करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, जो कच्चा आलू लिया है। और अब इसको हम फटाफट छीन लेंगे। वेट नहीं, ये आलू हमारा मुश्किल से 30 ग्राम है। अगर आपका छोटा आलू है तो आप दो ले सकते हैं। तो आलू को फटाफट छीलने के बाद हम क्या करेंगे, कैसे इस्तेमाल करेंगे वो आपको बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। अब हम आलू को ग्रेट करेंगे तो ग्रेटर के इस्तेमाल करेंगे। ये जो बारीक वाला ग्रेटर होता है इससे ग्रेट करेंगे और इस तरीके आलू को लेटाल के ग्रेट करेंगे। इससे क्या है, आलू के लच्छे हमें पतले पतले और लंबे मिलेंगे। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो लच्छे छोटे छोटे मिलेंगे और अच्छा लुक नहीं आएगा। तो इस तरीके से हमें इसको फटाफट ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने ग्रेट कर दिया और लच्छे कितने लंबे लंबे और पतले पतले हैं। अब यहाँ पे आलू को ग्रेट करने के बाद तुरंत हम इसको पानी में डाल देंगे, नहीं तो आलू के लच्छे बहुत जल्दी काला हो जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से पानी में डालने के बाद अब इसको हम तीन से चार पानी अच्छे से वॉश करेंगे ताकि इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल जाए। और स्टार्च निकालना बहुत ज़रूरी है, इससे इसी recipe बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। और इस तरीके से हल्के हाथों से दबाना है ताकि लच्छे टूटे ना। तो चलिए तीन से चार पानी वॉश करने के बाद फिर लेकर आते हैं। तो आपको एक बात का ख्याल रखना है कि ये पानी को वेस्ट नहीं करना है, आप इसको पौधों में डाल सकते हैं। तो चलिए वॉश कर लेते हैं। तो फ्रेंड तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर दिया और वॉश करने के बाद इस तरीके से छन्ने में रख दिया है। अगर आपके पास छन्ना ना हो तो आप इसको कपड़े में भी रख सकते हैं और इस तरीके से दबा देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है वो सारा का सारा निकल जाए। तो एक्स्ट्रा पानी निकालना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से निचोड़ दिया है और ये देखिए इतना पानी आलू में से निकल गया। इसको साइड में रख देंगे। यहाँ पर एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे, उसके अंदर अपने आलू के लच्छे को ट्रांसफ़र करेंगे और अब इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे। क्या क्या आइए बताते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आएगी इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, फिर इसके बाद इसमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, अगर आप चाहें तो पिसी वाली भी डाल सकते हैं, एक चुटकी हल्दी और थोड़ा सा चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चुटकी हींग डालेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, एक चुटकी जो मेरा होममेड है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें एक ग्रीन चिली डालेंगे, बस एक काफ़ी है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ग्रीन चिली को हटा सकते हैं। फिर इसमें ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो आप इसकी जगह पे पुदीना भी डाल सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल के आटे की recipe ना हो और अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। नहीं तो आप मार्केट से भी ले सकते हैं। अब दो चम्मच हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप इसकी जगह पे सिर्फ चावल का आटा ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरीके से सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा जो आलू का लच्छा होता है उसमें खुद का पानी होता है, तो ज़्यादा हमें नहीं डालना है। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो, आप बनाना भी नहीं चाहते तो आप इसमें क्या डाल सकते हैं, आप इसमें सूजी को बारीक करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। चार चम्मच हमने जो डाला है कॉर्नफ्लोर और चार चम्मच जो चावल का आटा डाला है उससे ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो आलू का जो टेस्ट होगा वो ख़त्म हो जाएगा और चावल के आटे और कॉर्नफ्लोर का ही टेस्ट आएगा। तो इतना डालना है, बस इसमें बाइंडिंग आ जाए। अपने हाथों को वॉश करने के बाद इसको शेप देंगे। तो चलिए हाथों को वॉश कर लेते हैं। तो फ्रेंड हाथों को अच्छे से वॉश कर लिया। अब अपने हथेली पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, आप घी और बटर भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे अब हम इसमें से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे। अब आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। आप इसे फोर एंगल में या फिर हार्ट शेप में या फिर कटलेट के शेप में या सिलेंडर शेप में बना सकते हैं। मैं इसे इस तरीके से रखूँगी। तो यहाँ पे बस इसको ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, इस तरीके से। और आप इस तरीके से बना के इसे स्टोर करना चाहते हैं तो आप आलू के मिश्रण में नमक मत डालना। अगर आप नमक डालेंगे तो वो तुरंत का तुरंत पानी छोड़ देगा, तो नमक आपको तभी डालना है जब आप इसको बनाना चाहें। तो देखिए इस तरीके से बना के आप इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं। जब आपका दिल करे या मेहमान आए आप निकाल के बना सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में देंगे तो बच्चे पूरा टिफ़िन बॉक्स फिनिश करके आएंगे और आपको टेंशन भी नहीं होगा कि हमारे बच्चे ने क्या खाया क्या नहीं खाया, वो भूखा तो नहीं है। तो पूरा टिफ़िन जब फिनिश करके आएगा तो आपको पता होगा कि उसने बहुत ही अच्छे से पेट भर के खाया है। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने बना लिया। अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने पैन लिया, आप चाहें तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। और तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल एक बार गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे इस recipe को बनाएंगे। हाई फ्लेम पे इसलिए नहीं बनाना है क्योंकि आलू जो हमारे हैं कच्चे हैं। अगर हाई फ्लेम पे बना देंगे तो क्या होगा कि recipe बहुत ही जल्दी कलर पकड़ लेगी ऊपर से और अंदर से कुरकुरी और क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। मीडियम फ्लेम पे ही मैंने इसको पकाया है और आपको भी इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जब दो मिनट हो जाएगा तब इस तरीके से हम इसको टर्न कर देंगे। टोटल इसको बनने में चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। ये जितना ज़्यादा क्रिस्पी बनता है उतना ही ज़्यादा अंदर से लच्छेदार और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पलट लिया है। और दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे, फिर इसको हम निकाल लेंगे। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। जब ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हो जाएगा तब हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इस तरीके से अलटते पलटते हुए इसे पाँच सेकंड और पका लेंगे ताकि बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाए। तो देखिए कितना बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे मैं बहुत ज़्यादा काला नहीं करूँगी। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो निकालने के लिए इस तरीके से छन्ने का इस्तेमाल करेंगे और इस तरीके से निकालने के बाद इसको हम इस तरह से छन्ने में रख लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस इसी में चला जाए। और इस recipe को आप बनाकर लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है क्योंकि इसके अंदर हमने पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। ये देखिए अब हम इसको इस तरीके से दस सेकंड रखेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस चला जाए। अब चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं और अपने बैटर को चेक कर लेते हैं, वो फूल गया होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए बैटर हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल गया। फूलने के बाद इस तरीके से हल्का हो जाता है। अब इसको हम 10 से 15 सेकंड इस तरीके से फेंटेंगे और एक ही डायरेक्शन में आपको फेंटना है, एक बार ऐसे नहीं कि एक बार इस तरीके से कीजिए, एक बार इस तरीके से, ये नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए बैटर बिल्कुल अच्छे से हो गया है। अब यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है छोटा वाला, अगर आप चाहें तो इसकी जगह पे बड़ा पैन भी ले सकते हैं या फिर तावा भी ले सकते हैं। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच तेल डाल देंगे, बस काफ़ी है। और इस तरीके से हम पैन को बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से तेल से ग्रीस कर लेंगे।
यानी इस तरीके से फैला लेंगे। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है इस नाश्ते को। तो जब तक तेल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम अपने तैयार बैटर को इस तरीके से इसके अंदर डालेंगे। यहाँ पे हम दो कड़छी डालेंगे। अगर आपकी बड़ी है तो आप सिर्फ एक डालना। और इस तरीके से डालने के बाद अब इसको हम दो मिनट के लिए पकने देंगे। यहाँ पे गैस का जो फ्लेम है वो हमें मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है और ना ही बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे बनाना है। अगर लो फ्लेम पे बनाएंगे तो कुरकुरा और क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसको डाल दिया और अच्छे से फैला दिया है। यहाँ पे मैं इसको कवर नहीं करूँगी क्योंकि मुझे कुरकुरा और क्रिस्पी चाहिए। अगर आपको सॉफ्ट चाहिए तो आप कवर कर सकते हैं। तो चलिए दो मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। जब ये पक जाता है तो आप इस तरीके से चेक कीजिए, नाइफ को इस तरीके से देखिए, किनारे बिल्कुल अच्छे से छोड़ रहे हैं। अगर किनारे छोड़ रहे हैं तो यानी समझ जाइए बिल्कुल अच्छे से पक गया है। और अब इसको पलटने के लिए हम क्या करेंगे, इस तरीके से चिमटे का इस्तेमाल करेंगे और इसको बिल्कुल ईजिली पलट देंगे। ये देखिए बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। और पलटने के बाद इसको हम दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो चलिए दो मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से भी पकते हुए। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से छोड़ रहा है। अब इसको हम फटाक से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे जब ये बिल्कुल अच्छे से डन हो जाएगा तो इस तरीके से हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितना ज़रा देखने में सुंदर लग रहा है, जितना ज़रा देखने में सुंदर लग रहा है खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है। और दूसरी बात, आपको इसे बनाने के लिए कोई ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बेसिक चीज़ों के साथ बन जाता है। दोबारा बनाने के लिए हमें तेल लगाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि पैन हमारा अच्छे से ग्रीस है। और इस तरीके से हम इसके अंदर डाल देंगे दोबारा भी। तो एक चम्मच भर के लेना है, फिर दूसरा चम्मच आपको खाली लेना है। इसको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा इसको पतला भी नहीं बनाना है। तो चलिए फटाफट बना लेते हैं सारे, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जो कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और सारे ही हमारे इसी तरीके से क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। ये देखिए कितना बढ़िया तरीके से कुक हुआ है। और इसे मैंने सर्व किया है ये वाली चटनी की recipe के साथ। और ये चटनी की recipe मैंने आपके साथ शेयर की है। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी recipe कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में देंगे तो बच्चे पूरा टिफ़िन बॉक्स फिनिश करके आएंगे। और यहाँ पे देख लीजिए ये जितने ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं उतने ही ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट होते हैं और बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते। इस तरह से देखिए हथेली पे हम इसको प्रेस कर रहे हैं तो ऑयल बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि जो हमने इसके अंदर चावल का आटा डाला है उसकी वजह से ये ऑयली नहीं बनता है। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं और दूसरा नाश्ते को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा दूसरा नाश्ता है। ये देखिए कितना ज़रा फूला फूला और कितना बढ़िया तरीके से बना है। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ।
कितना क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है, अच्छे से कुक हुआ है। और यहाँ पे मैंने इसको सर्व किया है केचप और ये वाली चटनी के साथ। तो केचप की recipe अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। जितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है उससे ज़्यादा ये हेल्दी है क्योंकि कम तेल का है। और इस recipe को आप एक बार बनाएंगे तो इसके दीवाने हो जाएंगे। तो कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी recipe कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Recipe में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारी मेहनत को फैमिली एंड फ्रेंड के साथ दिल खोल के शेयर करना, ताकि ये recipe बहुत ही ज़्यादा लोगों को पसंद आए और लोग इसे बहुत ज़्यादा बनाएं। तो चलिए, मुझसे तो वेट नहीं हो रहा, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में देने के साथ साथ पति के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Love you all, bye and take care.